प्रधानमंत्री ने कहा कि बीजेपी को जानने के लिए या उसकी पहचान समझ के लिए उसकी पॉलिटिकल अपीयरेंस ही नहीं है, उसकी प्रेजेंस ही नहीं है, उसका स्वभाव भी जानना चाहिए और स्वभाव में समावेशी एक स्वभाव है। आप कैसे देखते हैं भारतीय जनता पार्टी को?
देखिए, मेरा अपना मानना है कि किसी भी पार्टी को समझने के लिए उस पार्टी का जो Core Value है, जो कोर उसकी विचारधारा है, उसके बारे में उसका अध्ययन करना चाहिए।
जी। जी।
और अगर आप भारतीय जनता पार्टी को समझ समझना चाहते हैं तो फिर हेडगेवार जी की क्या राय है, गोलवलकर जी की क्या राय है, सावरकर जी की क्या राय है, साथ ही साथ दीनदयाल उपाध्याय की क्या राय है पार्टी को लेकर, विचारधारा को लेकर, संगठन को लेकर, अनुशासन को लेकर। जब तक आप उसको नहीं समझेंगे तब तक आप उस बात को नहीं समझ सकते। मैं जानबूझ के श्यामा प्रसाद मुखर्जी का नाम नहीं ले रहा हूँ कि श्यामा प्रसाद मुखर्जी वो, वो हिंदू हिंदू महासभा से आए थे और वो पार्टी में उनको कोऑप्ट किया गया था एक तरीके से। लेकिन दीनदयाल उपाध्याय ने जो भारतीय जनता पार्टी यानी जो जनसंघ थी उसकी जो उसकी जो वैचारिक की है उस पर काफी काम किया है। हेडगेवार जी ने तो संगठन खड़ा ही किया है, जाहिर सी बात है, तो उनके बारे में तो बात करनी पड़ेगी। इसके अलावा आप आगे बढ़ेंगे तो आपको फिर देवरस जी ने इस विचारधारा के स्तर पर काफी काम किया, उन, उनको भी समझना पड़ेगा। तो जब तक आप बीजेपी को समझने के लिए आपको दरअसल आरएसएस की जो कोर विचारधारा है, जब तक आप उसको नहीं समझेंगे तब तक आप बीजेपी के किसी भी स्ट्रेटेजिक मूव को नहीं समझ पाएंगे। आप ये नहीं समझ पाएंगे कि बीजेपी चाहती क्या है, बीजेपी का अभीष्ट क्या है और बीजेपी किस विचारधारा को लेकर इस देश के अंदर चल रही है।
जी।
जहां तक समावेशी की बात है, मैं हमेशा से मानता हूं कि भारतीय जनता पार्टी एक समावेशी पार्टी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर आप गुरु गोलवलकर जी के अगर आप सिर्फ उनके जो वैचारिकी को पढ़ लेंगे तो आपको बहुत स्पष्ट हो जाएगा कि वो सिर्फ हिंदू हिंदुओं के बारे में बातचीत करते हैं और उनकी विचारधारा में जो मुस्लिम तबका है, जो क्रिश्चियन तबका है, उसके लिए कोई जगह नहीं है।
जी।
अगर आप देखें तो जिस तरीके से यहाँ तक कि पंजाब के अंदर भी सिखों का एक बड़ा वर्ग है जो भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की विचारधारा से नाराज रहता है, उसका कारण बहुत स्पष्ट है, क्योंकि सिख अपने आप को मानते हैं कि वो हिंदू धर्म का हिस्सा नहीं है, जबकि आरएसएस की सोच ये कहती है कि वो हिंदू धर्म के हिंदू फोल्ड में, में ही है। तो इसलिए समावेशी मैं बिल्कुल नहीं मानता हूं, ये बात बिल्कुल स्पष्ट है।
ठीक है जी।